कथा साहित्य में आपका स्वागत है। आइए आज सुनिए हिंदी की जानी मानी कथाकार दीपक शर्मा जी की लिखी कहानी। कहानी का शीर्षक है, दो मुँह हँसी। ऊ ऊ। सुनैन जगह है। बिजली की फुर्ती से मैं उसके पास जा पहुँचता हूँ। रात में उसे कई बार सूसू करने की ज़रूरत महसूस होती है। जन्म ही से उसकी बुद्धि दुर्बल है और इधर एक साल से तो उसका जीवन प्रवाह भी बहुत दुर्बल हो गया है। उसके सभी कामकाज अब उसके बिस्तर पर ही मुझे निपटाने पड़ते हैं। उसके इस इक्कीसवें साल में यहीं मैं उसे खाना खिलाता हूँ, स्नान कराता हूँ, पोशाक पहनाता हूँ। यहाँ तक कि उसके शौच तक का सुविधा भी मुझे यहीं उसके बिस्तर पर जुटाना पड़ता है। आ आ, पेशाब कर लेने के बाद वो मुझे ताकने लगता है। क्या वो मुझसे गुणी का पता लेना चाहता है? गुणी के लिए वो आ बोलता है, मम्मा नहीं, और मेरे लिए ऊ, पापा नहीं। उसे मैं ईश्वर के कृपाडंबर का कटाक्ष मानता हूँ, जबकि गुणी उसे अपने व्यभिचार का ईश्वर दंड मानती थी। गर्भ धारण करते समय गुणी मेरी नहीं, चंद्रकिशोर की पत्नी रही थी, और जैसे ही उसने अपनी पत्नी के गर्भ का सच जाना था, उसने उसे अविलंब तलाक देकर हमारे विवाह का रास्ता सुसाध्य बना दिया था। आ आ आ, सुनैन दरवाज़ा ताक रहा है। परसों जब गुणी अस्पताल गई थी तो इस दरवाजे पर पहले रुक गई थी, लगभग डोलती सी, चुन्नी का सहारा लिए लिए। चुन्नी उसकी छोटी बहन है, जिसे यहाँ ज़रूरत के दिनों में गुणी अपने पास बुला लिया करती थी। पिछले साल हुई अपनी माँ की मृत्यु के बाद अपनी इकलौती बहन के गुणी और समीप आ गई थी। आ आ, सुनैन माँ के लिए मचल उठा था। अपनी हाफ के साथ गुणी तत्काल सुनैन के बिस्तर पर आ पहुँची थी। आ, सुनैन ने माँ की उपस्थिति का स्वागत किया था। उत्तर में गुणी ने उसका गाल सहला दिया था, थपथपाया था। चलें, चुन्नी ने पूछा था। गुणी ने सुनैन का दूसरा गाल छुआ था और चुन्नी उसे तत्काल कमरे से बाहर ले गई थी। आ आ, सुनैन ने उसे पुकारा था, लेकिन गुणी ने पीछे मुड़कर नहीं देखा था।
फिर कल चुन्नी अकेली आई थी, दबे पांव, मृत गुणी के दूसरे कपड़े उठाने। सुबह सवेरे दाह कर्म के लिए गुणी को उधर अस्पताल से तैयार करने के लिए, ताकि सुनैन को अजनबी चेहरों और आवाज़ों से दूर रखा जा सके। रात वहीं चुन्नी ने गुणी के साथ गुजारी थी और आज सुबह आठ बजे तक मुझे यहीं सुनैन के साथ बने रहना पड़ा था, अपने एक परिचित की प्रतीक्षा में, जिसे सुनैन के पास बिठाकर मैं दाह गृह पहुंच सका था। तुम्हें आ चाहिए? मैं सुनैन से पूछता हूँ। आ आ, वो हुआ आता है। आ चाहिए तो सो जाओ, वो तुम्हारी नींद में आएगी। जानते हो, वो तुम्हारी फोटो, तुम्हारी फिक्र अपने साथ ले गई है। मेरी आवाज़ ढुलक रही है, चुन्नी की आवाज़ की तरह, जब उसने मुझे बताया था अपने अंतिम पलों में गुणी ने सुनैन की फोटो मांगी थी अपने सीने से चिपकाने के लिए। जब ही गुणी का मृत चेहरा इतना तरल था, अपने स्थायी भाव शून्यता की बजाय अपना पुराना भावातिरेक लिए। सुनैन अपनी आंखें भींच रहा है। तुम सो जाओ, उसके बगल वाले बिस्तर पर मैं लेट जाता हूँ, फिर उसके नींद में जाते ही उठ बैठता हूँ। मुझे अपने मोबाइल की आवश्यकता आन पड़ी है। मैं चंद्र किशोर को फ़ोन लगा रहा हूँ। हमारे बीच दो समुद्रों का फासला है। हेलो, शायद उसी ने फ़ोन उठाया है। मैं गजराज बोल रहा हूँ, मुझे चंद्र किशोर से बात करनी है। बोलिए। उसकी आवाज़ में कोई ठोस बर्फ आ घुसी है। गुणी कल चल बसी। गुणी उसकी पूर्व पत्नी थी, पूरे दो साल चार महीने तक। किसी बीमारी से या यूं ही अकस्मात? बर्फ कुड़कुड़ा रही है, पिघल रही है। इधर वो बहुत सिगरेट पीने लगी थी, जिस वजह से उसे फेफड़े का कैंसर हो गया था। अपने आखिरी महीनों में उसने बहुत कष्ट भोगा, बहुत कष्ट दिया। यह बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। वो सहृदयता छलकता है। हाँ, how shall I exclude the black dog from a habitation like this? उस काले कुत्ते को कैसे इस घर से अलग करूं? When I rise my breakfast it's solitary. जब मैं सुबह जगता हूँ तो अपने नाश्ते पर अकेला होता हूँ। चंद्र किशोर भी मेरी तरह अंग्रेजी कविता और साहित्य में रुचि रखता है। मेरी उद्धृत पंक्तियों को न केवल वो पहचान लेता है, बल्कि उनके पहले या बाद में आ रहे शब्दों को अक्षरशः दोहरा रहा है। The black dog waits to share it. वह काला कुत्ता मेरे साथ हो लेता है।
From breakfast to dinner he continues his barking. नाश्ते से लेकर मेरे रात के भोजन तक लगातार भौंकता रहता है। मैं रो पड़ता हूँ। चंद्र किशोर का जॉनसन का वह कथन मेरे साथ दोहराना मेरे सामने वे पुराने दिन लौटा लाया है, जब अपने सखा भाव के तहत वो मेरी संगति में कई अंग्रेजी कविताओं और सूक्तियों का आदान प्रदान किया करता था। आप अपने को संभालिए। चंद्र किशोर के मन में मेरे लिए ज़रूर चिंता उत्पन्न हो रही है। मेरे घर से भी जब गुणी गई थी तो मेरा भी पूरा घर बार लीक से बेलीक हो गया था। तुम भाग्यशाली हो चंद्रकिशोर, मैं बिलखता हूँ। गुणी ने तुम्हें समय रहते छोड़ दिया, लेकिन मुझे तो उसने ऐसे समय छोड़ा है जब मैं आगे की कुछ और सोच ही नहीं सकता। आप गलत कह रहे हैं, वो मुझे ढांढस बंधाता है। आप अब शादी कर सकते हैं। मत कहो ऐसा, एक तीखी टीस मेरे दिल से आ टकराती है। याद है हमारी पहली भेंट, जब गुणी ने मेरी शादी की बात लगभग इन्हीं शब्दों में छेड़ी थी। हमारी पहली भेंट सचमुच जोरदार रही थी बाईस साल पहले। कस्बापुर के कप्तान के पद धारण की औपचारिकता समाप्त करते ही मैं चंद्रकिशोर के सरकारी बंगले के लिए निकल पड़ा था। वहां पहुंचने पर मेरे लिए बैठक खोली गई थी और पहले गुणी ही प्रकट हुई थी, खिले वसंत की पलक लिए। मैं आपकी नई सौत हूं, मैंने उसके संग चुहल की थी। आपके जिले का नया एसपी। प्रशासनिक सर्कल की कहावतों में एक यह भी प्रचलित है, जिले के कलेक्टर की दो पत्नियां होती हैं, एक उसकी धर्मपत्नी और दूसरी जिले का पुलिस अधीक्षक। मुझी को बांटना, अपने को नहीं। अपने प्रवेश के साथ चंद्रकिशोर ने पत्नी की दिशा में लहर छोड़ी थी। नई पौध, मैं मन ही मन मुस्कुराया था। अपने से सीनियर बैच को हवा में उठाने को किसी का भी हवाला दे दे, कुछ भी खड़खड़ा दे। उसका बैच मुझसे पांच साल जूनियर रहा। आपका परिवार साथ नहीं आया? गुणी ने पूछा था। मैं अभी भी अविवाहित हूं, मैंने कहा था। उस समय उन्हें नहीं बताया था मेरे विधुर पिता ने अपनी एक विधवा बहन के बच्चों का जो बीड़ा शुरू से उठा रखा था, सो उनकी सेवानिवृत्ति के बाद मुझी को आगे बढ़ाना पड़ रहा था। परिणाम, वे सभी मेरे सरकारी आवासों के निवासी रहा करते। अभी भी क्यों कहते हैं? गुणी ने चुटकी ली थी। अभी कहिए। Four years and thirty told this very week I been now a sojourner on earth. चौंतीस वर्ष इसी सप्ताह मुझे पता चला कि इस पृथ्वी पर अभी तक मेरा प्रवास रहा। जवाब में मैंने वर्ड्सवर्थ के द प्रिल्यूड की पंक्तियां कह सुनाई थी।
And yet the morning gladness is not gone which then was in my mind. सुबह का आह्लाद किंतु अभी गया नहीं, जो उस समय मेरे मन में डेरा डाले रहा। चंद्रकिशोर ने उसी पद की अगली दो पंक्तियाँ बोल दी थीं। इसी खुशी में आज रात का खाना आप हमारे साथ खाएँगे। गुणी ने चंद्रकिशोर से पूछे बिना ही मुझे निमंत्रण दे डाला था। खुशी से, सौभाग्य से एक नई गुनगुनाहट, एक अपरिचित ललक मेरे भीतर आन घुसी थी, तान भरकर। पहली भेंट से याद आया, आपके परिवार में सब कैसे हैं? अंकल, बुआ जी, उनके बेटे बेटियाँ। चंद्रकिशोर मेरे परिवार के सभी सदस्यों से खूब मिलता जुलता रहा था। तुम्हें वे सब याद हैं? मेरे दिल की सतह में बैठा मेरा अपराध भाव अपना सिर उठा रहा है। सब याद है। क्या बताऊँ, कैसे बताऊँ? मेरे अपराध भाव की तहें खुल रही हैं। समझो, लाख का घर खाक हो चुका है। गुणी ने आते ही मेरे पूरे परिवार को मुझसे बेगाना बना दिया। उन्हें मेरे देख रेख से बेदखल कर दिया। उसे मुझ पर, घर पर समूचा अधिकार चाहिए था, पूरा शासन। उसी दुख में पहले बुआ जी गईं, फिर बाबूजी, और उनकी मृत्यु के बाद उनके लाडले भांजे भांजियाँ भी अपने को जल्दी ही बाहर निकाल ले गए। और अब हालत यह है, किसी को भी मेरी खबर लेने की ना कोई चाह है ना फुर्सत। सोचो, गुणी के जाने की खबर मैंने उन्हें देने की ज़रूरत ही नहीं समझी। आपकी नौकरी तो अभी चार साल और बची होगी, आजकल कहाँ हैं? हमारे विवाह के बाद चंद्रकिशोर हम लोगों से कभी नहीं मिला, मगर हमारे सुनने में ज़रूर आया था। उन्नीस सौ तिरानवे में आईएएस से त्यागपत्र देकर वो अमेरिका बस गया, अध्यापिकी पकड़कर। उसका यह फ़ोन नंबर भी मैंने गुणी के अस्पताल के एक डॉक्टर से अभी पिछले सप्ताह जाना है, जिसका भाई उधर उसी यूनिवर्सिटी के मनोविज्ञान विभाग में पढ़ता है, जहाँ चंद्रकिशोर और उसकी पत्नी एक साथ पढ़ाते हैं। मैं भी त्यागपत्र दे चुका हूँ सन उन्नीस सौ पचानवे में, आईपीएस के 20 साल पूरे होते ही। इस सर्विस में मुझे बाबूजी ने धकेला था और उन्हें सन चौरानवे में मैं खो ही चुका था। और अब कुछ दिन एक एनजीओ के साथ रहा, फिर एक असफल उपन्यास लिखा और आजकल सुनैन की देखभाल ही में पूरा दिन निकल जाता है, बल्कि कई बार तो रात भी। सुनैन हमारा बेटा है, अच्छा नाम है, नाद है इसमें, क्या कर रहा है, कैसा है? हाल बेहाल, मोटर न्यूरॉन्स डिजीज ने उसकी सभी मांसपेशियाँ ठप कर रखी हैं और उसे चौबीसों घंटे अपने बिस्तर पर पड़े रहना पड़ता है।
यह तो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। वो द्रवित हो उठा। इल बिगनिंग इल एंड। सच पूछो तो दुर्भाग्य के साथ मेरा खाता उसी दिन खुल गया था जब गुणी मेरे घर में आई थी, और गुणी जरूर इसके विपरीत सोचती रही होगी। उस दुर्भाग्य के लिए आपको उत्तरदायी ठहराती रही होगी। तुम कैसे जानते हो? तुमसे बात की थी उसने। मैं शंकित हो उठा। उस डॉक्टर से गुणी ने चंद्रकिशोर का फोन नंबर मुझसे पहले ही ले लिया था क्या? नहीं नहीं, मेरी कभी बात नहीं हुई, लेकिन मैं जानता हूं जो दो वर्ष उसने मेरे साथ बिताए उनमें शायद एक दिन भी ऐसा ना बीता होगा जब उसने झगड़ा ना किया हो। दूसरे को दोष देने की उसे बुरी आदत थी, और झगड़ा करने के बाद वो तब भी सिगरेट पीने लगती थी। नहीं, तब वो अपनी वीणा पर बैठ जाया करती थी, उसे देर तक बजाया करती। आपको याद होगा उसके सामान के साथ मैंने उसकी वह वीणा भी भेजी थी। हाँ, याद है, लेकिन सब कुछ बहुत दुर्भाग्यपूर्ण रहा था। चंद्रकिशोर को मैं नहीं बताना चाहता। गुणी का वीणा बजाना मेरे लिए असहनीय था और मैंने उसे बाजार में बेच डाला था। अपने सरकारी आवास से अपने निजी घर में खिसकते समय दूसरे गैर ज़रूरी सामान के साथ थोक के भाव। हाँ, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण, लेकिन आप अपने को संभाले रहिएगा। उसे अकेले संभालना बहुत मुश्किल होगा चंद्रकिशोर। गुणी ही हम लोगों का खाना बनाया करती थी। जिन दिनों अपनी थेरेपी के लिए दो चार दिन के लिए अस्पताल जाती भी थी, सुनैन मुझे बहुत परेशान रखता था। डबल रोटी और अंडों से उसे सख्त चिढ़ है। मैं समझ सकता हूँ। हमारे कपड़ों की देखभाल भी गुणी ही करती थी। अपनी विकट खांसी के साथ भी उन पर इस्त्री लगा दिया करती। घरदारी में वो परिपूर्ण थी। तुम्हारी दूसरी पत्नी कैसी है? अनुराग में अव्वल, लेकिन घरदारी में शून्य। घर के काम धंधे में मेरी पूरी भागीदारी चाहती है। अभी भी मुझे दो बार बुला गई है। रसोई के बर्तन धोने की बारी आज मेरी है। चंद्रकिशोर मुझसे शायद विदा चाह रहा है। तुम भाग्यशाली हो चंद्रकिशोर, मैं भी समापक मुद्रा में आ रहा हूं। जिंदगी में अनुराग सबसे ज्यादा अहम है आगे जीने की जिजीविषा के लिए। इसलिए तो आपसे कह रहा हूं, आप शादी जरूर कर लीजिएगा। अपनी खातिर ना सही तो सुनैन ही की खातिर। देखता हूं, सोचता हूं। मेरी पत्नी धैर्य खो रही है। तीसरे बार मुझे देखने आई है। आपका फोन नंबर मेरे पास दर्ज हो गया है। बर्तन धो लेने के बाद आपको फोन करता हूँ। तुमसे बात करके अच्छा लगा चंद्रकिशोर। तुम अब फोन नहीं भी करोगे तो भी चलेगा।
अभी आपने दीपक शर्मा जी की लिखी कहानी सुनी। अब आज्ञा चाहूंगी, फिर आऊंगी एक और कहानी के साथ। धन्यवाद।